तो golgappe बनाने के लिए यहाँ पे मैंने ली है एक कप rava, सूजी जिसे हम बोलते हैं। ये मोटा वाला rava है। सूजी काफ़ी टाइप की आती है तो हमें देख के लेनी है। हमें इडली वाली सूजी नहीं चाहिए, ना ही हमें बारीक सूजी चाहिए। हम लेंगे मोटा rava और फिर साथ में ही मैं डाल दूँगी इसमें वन फोर्थ कप गेहूँ का आटा। आप चाहे तो मैदा भी इसमें डाल सकते हैं, लेकिन मैं यहाँ पे आटा ही डाल रही हूँ। और एक छोटा चम्मच पूरा भरा नहीं है मैंने, हमारे आटे के हिसाब से हमने इसमें डाल दिया नमक। और इसमें बेकिंग सोडा या बेकिंग पाउडर कुछ नहीं जाएगा। बस अभी हमें डो बनाना है गर्म पानी के साथ। हमें चाहिए गर्म पानी। पानी उतना गर्म होना चाहिए कि जितना आप आटा बना सके, आप सह सके उतने गर्म पानी को। गुनगुना पानी जो होता है उसे थोड़ा सा तेज गर्म होना चाहिए, फिर ताकि जो सूजी है वो फूल जाए बाद में जब हम इसे रेस्ट पे रखेंगे। तो चलिए इन सब चीज़ों को मिक्स कर लेते हैं अच्छे से और फिर थोड़ा थोड़ा पानी डाल के हम आटा बनाएंगे। एक बार में पूरा पानी नहीं डालें, क्योंकि एक बार में ज़्यादा पानी डल गया तो फिर जो हमारा आटा है वो उतना टाइट नहीं बनेगा जितना हमें चाहिए। क्योंकि गोलगप्पों के लिए हमें थोड़ा सा स्टिफ डो बनाना होता है ताकि जो हमारे golgappe हैं जब उन्हें फ्राई किया जाए तो वो अच्छे से फूले। तो उसी हिसाब से हमें थोड़ा टाइट आटा लगाना है। दूसरा मेन स्टेप है इसमें नीडिंग। इसे हमें 10 मिनट तक अच्छे से मलना होता है, लग जाते हैं 10 मिनट तक। इसे सॉफ्ट नहीं करना होता है, लेकिन इस आटे को क्योंकि इसमें सूजी डाली है तो इसे डो को हमें अच्छे से बनाना होता है। और इसे मैंने अच्छे से गूंद लिया है और इसे 25 मिनट के लिए रेस्ट पे रख देंगे। तो 25 मिनट हो चुके हैं। 25 मिनट के बाद देख सकते हैं आप सूजी जितनी फूलनी थी उतनी फूल चुकी है और उसकी वजह से आटा हमारा और टाइट हो गया है। तो इसे मैं एक दो मिनट के लिए और नीड कर लूँगी फिर से। और अभी हमारी पूरी बनने के लिए आटा रेडी है। इसके या तो आप छोटे छोटे गोले बना लें, फिर उसकी पूरी बेल लें, आप वो भी कर सकते हैं, या फिर आप बड़ी सी रोटी बनाएं और उसमें से पूरी कट कर सकते हैं। तो मैं देखती हूँ दोनों में से मुझे कौन सा तरीका यूज़ करना है। और बस इसे थोड़ा सा और मल लेंगे हम और इसे हम दो पोर्शन में डिवाइड कर देंगे और फिर उसकी बनाएंगे पूरियाँ। आटा हमारा काफ़ी टाइट है। तो चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट स्टेप की ओर। तो आटे को मैंने दो मिनट तक और नीड कर लिया है अच्छे से और इसे दो पोर्शन में डिवाइड करके अभी हम इसकी एक बड़ी सारी रोटी बना लेंगे।
तो इसकी रोटी मैंने बना ली है, अभी मैं इसमें से पूरी कट कर लेती हूँ। आप देख सकते हैं रोटी हमारी पतली है, इसे मोटा नहीं बेलना है हमें। ये जितनी पतली होगी उतने ही हमारे जो golgappe क्रिस्पी बनेंगे। अगर रोटी मोटी बनाएँगे आप तो फिर वो पूरियाँ बनेंगी, golgappe वाली पूरी नहीं बनेगी वो। तो इसलिए इसको पतला रखना है और फिर बस कोई भी ढक्कन लें या कुकी कटर है, कुछ भी है, आपको जितना साइज़ golgappe का चाहिए उतनी बस ले, उतने साइज़ का आप काट लें। तो हमारी जितनी भी पूरियाँ हैं वो बन चुकी हैं। अभी इन्हें मैं आपको दो तीन फ्राई करके दिखा देती हूँ, क्योंकि एक बार में मैं पूरी नहीं डालूँगी और सारी भी मैं एक बार में आपको नहीं दिखा सकती, तो मैं दो तीन आपको फ्राई करके दिखा देती हूँ, बाकी की मैं बाद में करूँगी। तो बस इस तरह से हमें इसे दबा के अच्छे से फुलाना है और तेल हमारा काफ़ी गर्म होना चाहिए। अगर तेल ठंडा होगा तो भी हमारी जो पूरी होती है वो फूलेगी नहीं। तो बस इस तरह से हम इसे दबा दबा के जो हमारे golgappe हैं उन्हें बना लेंगे। आप देख सकते हैं कितना अच्छे से फूले हैं और इसे हम ऐसे ही तेल में छोड़ देंगे ताकि ये क्रिस्पी हो जाए। और बाकी के जो हम हमने golgappe बना के रखे हुए हैं, मतलब जो पूरियाँ हमने बना के रखी हुई हैं बेल कर, उन्हें हमें ढक कर ही रखना है। अगर आप एक डो बना रहे हैं तो बाकी के डो को भी आपको ढक के रखना है ताकि वो सूखे नहीं। तो बस इस तरह से हमें दबा के अच्छे से पूरियों को बना लेना है, फ्राई कर लेना है।
तो golgappe हमारे बन के रेडी हैं और हमारा आलू की स्टफिंग, गोलगप्पों का पानी भी रेडी है। इन दोनों चीज़ों की वीडियो मैंने नहीं बनाई क्योंकि ये दोनों चीज़ें ऑलमोस्ट सब लोग को आती हैं कैसे बनानी है, और इसको मैं आपको ऐसे ही बता देती हूँ। और दूसरा रीज़न ये था कि अगर मैं इनकी वीडियो बनाती तो फिर वीडियो जो है हमारी काफ़ी लंबी हो जाती। तो चलिए मैं आपको बता देती हूँ इसे मैंने कैसे बनाया है। आलू की स्टफिंग बहुत ईजी है। मैंने सिर्फ चार मीडियम साइज़ के आलू लिए हैं, उन्हें उबाल लिया है, फिर मैश कर लिया है। साथ में ही मैंने डाल दिया है बारीक कटा हुआ प्याज। आप चाहें तो हरा धनिया, हरी मिर्च भी इसमें डाल सकते हैं, क्योंकि मेरे बेटे को दोनों चीज़ें ही नहीं पसंद आलू में, तो मैंने नहीं डाली। और अगर आप चाहें तो आप काले चने उबाल के भी इसमें डाल सकते हैं, या फिर मूंग स्प्राउट भी आप इसमें डाल सकते हैं। और नमक, लाल मिर्च मैंने सिर्फ इसमें डाली है, बाकी एक्स्ट्रा मसाले अगर आपको चाहिए तो आप इसमें डाल सकते हैं। और गोलगप्पों का पानी जो है ये तीखा, मीठा और खट्टा मैंने पूरा एक साथ में ही बना लिया है। आप चाहें तो तीखा पानी अलग बना सकते हैं, मीठा पानी अलग बना सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने लिया है एक मुट्ठी के करीब मैंने लिया है पुदीना और उतना ही मैंने धनिया लिया है। दोनों को डाल दिया था मैंने ग्राइंडर में और साथ में डाल दिया था एक इंच का टुकड़ा मैंने इसमें डाला है अदरक का, एक हरी मिर्च और साथ में थोड़ा सा नमक, काली मिर्च और मैंने इसमें डाला है pani puri मसाला।
और इसमें गया है इमली का पानी, ताकि इसमें थोड़ा खट्टापन आ जाए। फिर मैंने डाली इसमें थोड़ी सी चीनी, क्योंकि हमें खट्टा मीठा तीखा तीनों एक में ही करना था तो मैंने थोड़ी सी चीनी इसमें डाल दी है। तो हमारा पानी बन के रेडी है। आप चाहें तो इसमें चाट मसाला अलग से डाल सकते हैं, भुना हुआ जीरा पीस कर डाल सकते हैं, लेकिन पानी पूरी मसाला में ये सब चीज़ें ऑलरेडी होती हैं तो मैंने एक्स्ट्रा इसमें नहीं डाली। ऊपर से आप बूंदी डालना चाहें तो आप वो भी इसमें डाल सकते हैं।
तो ये लीजिए, हमारे golgappe बन के रेडी हैं। पानी और स्टफिंग तो मैं आपको ऑलरेडी दिखा ही चुकी हूँ, golgappe मैंने आपको दिखाए नहीं थे। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे लग रहे हैं, उतने ही क्रिस्पी भी हैं। मैं आपको बाद में तोड़ के भी दिखा देती हूँ। तो अभी जब भी आपका मन हो golgappe खाने का, बाहर से लेके आने की ज़रूरत नहीं है, आप घर पे आराम से बना सकते हैं, दूसरों को भी खिला सकते हैं, चाहे तो स्टॉल भी लगा सकते हैं। तो बस इस तरह से आपको बनाने हैं और फिर आप मज़े लें गोलगप्पों के घर पे ही। बाहर का खाना तो वैसे ही सेफ़ नहीं है और वैसे भी लेके नहीं आना चाहिए, तो घर पे बनाएं और इन्जॉय करें। तो ये देखिए हमारे golgappe कितने अच्छे बने हैं। बस इस तरह से आपको भी बनाने हैं। मैं आपको एक दो और तोड़ के दिखा देती हूँ। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये टूट रहे हैं, काफ़ी क्रिस्पी बने, काफ़ी अच्छे से फूल गए हैं। तो बस जो डो है वो आपको थोड़ा टाइट बनाना होता है, स्टिफ बनाना होता है, उसका ध्यान रखें, फिर golgappe काफ़ी अच्छे बनते हैं। और अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर दें, ज़्यादा से ज़्यादा जनों के साथ शेयर करें। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करें और हमारे चैनल पे काफ़ी वीडियो है, आप वीडियो सेक्शन में जाके देख सकते हैं, वहाँ पे पूरी वीडियो आ जाएगी।